Welcome to wealth upgraded friends, मेरा नाम है आकाश और मैं हूँ एक NISM certified research analyst. आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्यों हमें CIPLA में गिरावट देखने को मिल रही है और क्या है होगे वो लेवल्स जिस पे हम इसे कल ट्रेड कर सकते हैं। बट सबसे पहले हम इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू निकलने वाले हैं, क्योंकि आपको पता चल जाएगा कि गिरावट क्यों देखने मिल रही है। तो यहाँ पे मैंने एक सिंपल DCF मॉडल ऑलरेडी बना के रखा है एक्सेल में, हमें बस नंबर्स डालने हैं। अगर आपको पता नहीं DCF मॉडल क्या है तो ये एक वैल्यूएशन निकालने का मेथड है। अगर आपको भी ये सीखना है कैसे बनाता है तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, मैं एक वीडियो बना दूंगा जिसमें हम सीख सकते हैं कैसे हम एक DCF मॉडल बना सकते हैं और हम खुद उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। किसी को एक रुपीज़ भी पे करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए चलते हैं। यहाँ पे मैंने वैक कंसिडर किया है 13%। आपको वैक क्या है वो भी पता नहीं, तो वैक हम एक weighted average cost of capital है या फिर एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न। तो यहाँ पे मैंने लिया है रेट ऑफ रिटर्न 13%, बहुत कंजर्वेटिव नंबर लेके मैं ये इंट्रिंसिक वैल्यू निकालने वाला हूँ। चलिए cash flow from operating activities ले लेते हैं। पहले हमें निकालना है फ्री कैश फ्लो। आ चुका हूँ वेबसाइट के स्क्रीनर पे और हम 2017 से 21 का डेटा ले लेते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे हम। नंबर्स हमारे आना स्टार्ट हो जाएगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी फार्मूलेस डाल के रखे हैं एक्सेल के ये शीट में। चलिए कैपेक्स भी देख लेते हैं। Fixed asset purchased, copy and यहाँ पे कर देंगे हम पेस्ट। चलिए हमारा फ्री कैश फ्लो आ चुका है और जो एस्टिमेटेड फ्री कैश फ्लो हो गए इन, इन द ईयर 2022, 23 और 24, और टर्मिनल वैल्यू भी हमारी आ चुकी है। सम ऑफ FCF आ चुका है हमारा प्रेजेंट वैल्यू में 63,000। ऑफकोर्स ऑफकोर्स सारे वैल्यूज है CR में। देखते हैं कंपनी पे कर्जा कितना है। चलते हैं ऊपर, मैंने ऑलरेडी निकाल के रख दिया है। डेट है 1756, इसे भी कॉपी, इसे भी कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। और कैश भी देख लेते हैं कंपनी के पास कितना है, 1401। कंट्रोल सी एंड यहाँ पे आ चुके हैं हम, कंट्रोल वी। एंटरप्राइज वैल्यू आ चुकी है हमारी आज के डेट में। नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर डाले गए और हमें मिल जाएगी हमारी इंट्रिंसिक वैल्यू। और आपको इंट्रिंसिक वैल्यू देख के पता चल जाएगा कि शेयर में गिरावट क्यों हो रही है। चलिए नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर भी ले लेते हैं, 80.7। और इंट्रिंसिक वैल्यू हमारी आ चुकी है जो कि है 784.43। और सबको, सबको पता है कि स्टॉक कहाँ पे ट्रेड कर रहा है आज।
कुछ 900 के लेवल से वहाँ पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो इसी की वजह से हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है क्योंकि स्टॉक अभी ओवर वैल्यूड है। अगेन मैं ये कहना चाहूँगा कि एक सिंपल डीसीएफ मॉडल है जो हम बस एक सिंपल एक्सप्लेनेशन के लिए मैंने बनाया है। चलिए अभी सीधा चलते हैं चार्ट्स पे और देखेंगे क्या है लेवल्स। यहाँ पे हमको समझ गए कि प्रॉफिट बुकिंग चल रही है क्योंकि स्टॉक चल रहा है अपने हायर वैल्यूएशंस पे। चलिए चलते हैं चार्ट पे। आ चुका हूँ मैं CIPLA के चार्ट पे और मैंने यहाँ पे ऑलरेडी लेवल्स मार्क करके रखे हैं, तो आप देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करेंगे हम हमारे हमारी टाइमलाइन कैसे। यहाँ पे हमें एक ब्रेक डाउन देखने मिला है। चलिए कल हमने इस पे एक वीडियो ऑलरेडी बनाई थी, यहाँ पे एक था स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पे और एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट भी था। आज वो सपोर्ट और ट्रेंड लाइन दोनों ब्रेक कर चुका है और हमें आज वैल्यू देखने मिल रही है 934। सेलिंग आई है बहुत बड़ी विद वॉल्यूम्स, इसका मतलब है नेगेटिव एक सेंटिमेंट है स्टॉक में। और एक आपको चीज़ नोटिस करनी चाहिए, स्टॉक ने लिया है सपोर्ट 50 डेज मूविंग एवरेज का और ठीक वो सपोर्ट पे ही क्लोज हुआ है। तो यहाँ पे एक और बात देखनी चाहिए आपको, नीचे से आई है एक विक, मैं इसको बड़ा कर देता हूँ आपको दिखाने के लिए। ये देखिए आप, यहाँ से आई है विक, इसका मतलब क्या है, लास्ट मोमेंट पे स्टॉक में बाइंग स्टार्ट हो चुकी है वापस, तो बायर्स वापस से इसमें आना स्टार्ट हो के हो चुके हैं। तो हम ये थोड़ा कंक्लूड कर सकते हैं कि कुछ दिनों में इसकी प्रॉफिट बुकिंग रुक जाएगी और वापस से ये स्टॉक ऊपर जाना चालू कर जाएगा। कुछ दिन मतलब ये कल भी हो सकता है या फिर परसों भी हो सकता है। अगेन कोई भी मार्केट को टाइम नहीं कह सकता, टाइम नहीं कर सकता। बट जैसे कल की कैंडल बनी थी, आज की कैंडल थोड़ी डिफरेंट है, नीचे के लेवल से हमें बाइंग देखने को मिल रही है बिल्कुल। इसलिए हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा जो नेगेटिव सेंटिमेंट बना था वो स्टॉक में वो हो चुका है थोड़ा सा कम। चलिए अभी लेवल्स देख लेते हैं कल के लिए क्या लेवल्स ट्रेड कर सकते हैं। अगर कल स्टॉक ने ये सपोर्ट पे सस्टेन कर लिया तो हमें दिख सकते हैं लेवल्स अगेन 958 के लेवल्स दिख सकते हैं और सेकंड टारगेट होने वाला हमारा 986। बट अगर कल स्टॉक ये तोड़ देता है सपोर्ट तो हमें बहुत जल्द फर्स्ट हमारा टारगेट होने वाला है 905 का और सेकंड टारगेट होगा हमारा 886 का। मुझे लग रहा है कल यह सस्टेन कर जाएगा क्योंकि लास्ट मोमेंट पे बाइंग दिखी है बहुत अच्छी और 50 डेज मूविंग एवरेज के ऊपर भी सपोर्ट ले लिया है। तो फ्रेंड्स ये था एक मेरा एनालिसिस। अगर आपको स्टॉप लॉस भी इसका लगाना है तो आप जा सकते हैं छोटे टाइम फ्रेम में। चलिए 15 मिनट का ले लेते हैं एकदम छोटा स्टॉप लॉस लगाने के लिए।
अगर आपको बहुत ही कंजर्वेटिव प्ले करना है तो आप लगा सकते हो यहाँ पे स्टॉप लॉस थोड़ा एक लेवल के ऊपर, नहीं तो इस लेवल के नीचे यहाँ पर आप अपना स्टॉप लॉस लगा के चल सकते हो। तो फ्रेंड्स ये था एक मेरा एनालिसिस जिसमें हमने इंट्रिंसिक वैल्यू निकाली और इंट्रिंसिक वैल्यू हमारी छोटी है जो कि ट्रेड हो रही है स्टॉक मार्केट में। करंटली स्टॉक ट्रेड कर रहे हैं 934 पे और हमारी इंट्रिंसिक वैल्यू आई है कुछ 784। तो एक स्टॉक था कुछ हाई वैल्यूएशंस पे, इसलिए हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। बस यही रीज़न है, वापस से हमें इसमें एक अप मूवमेंट बिल्कुल देखने को दिख सकता है। फ्रेंड्स ये था एक मेरा कंप्लीट एंड आपको लगा, अगर आपको मेरा एनालिसिस अच्छा लगा तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। और आप हमारी वॉरेन बफेट इन्वेस्टिंग सीरीज भी देख सकते हैं जिसमें हमने स्क्रैच से स्टार्ट किया है कैसे हम इन्वेस्टिंग कर सकते हैं, फंडामेंटल एनालिसिस कैसे करना है। सो, ये था गाइस मेरा complete analysis. Thank you and have a nice day ahead.